तो यहां देखों काईज आप लोग तो आप यहां पे स्वीच के नहा सकते जैसे देख देख नहा रहा हूँ तो यहां पे हमारा ब्रेकफास्ट आच चुका है ब्रेकफास्ट को हमने यह ओडर किये और यह आप देख सकते हो यह हमारा फेबरेट चिकन का फिस जिसे चिकन लेकफिस बोलते हैं एक सिरीज की भी सुटिंग हुई है खाकी Netflix की एक सीरीज है उसके शुटिंग हुई थी यहाँ पे लास्ट येर वो शुटिंग हुई थी और इस साल भी एक बेंगॉली मुवी की शुटिंग हुई है उसकी टीम हमारे यहाँ स्टे की हुई है तो हेलो दोस्तों स्वागत याँ वीडियो में हुँ आलोग और आज हमाज चुके हैं रांची से मैकलुस्की गंज यो की रांची से साठ से 65 किलोमेटर की दूरी पर है और मैकलुस्की गंज जार्खन का बहुत अच्छा जगह है घूमने के लिए पूरा नेचर के बीच में बसा हुआ है तो आज हम इस रिजॉर्ट में रुखने वाले हैं और यह रिजॉर्ट काफी पुराना है अंग्रेजियों के टाइम का यह रिजॉर्ट है जिसे की यहां के नजारे दिखाते हैं दोस्तों यह देख सकते हैं वेड़ लॉक्स ग्रीन होटल रिसॉर्ट का यहां पर तीन तीन ब्रांच है जो कि धनबाद मधुफूर और मैकलुस्की गंज में हैं तो काफी सुन्दर है और काफी बढ़िया है यहां पर तो आप यहां पर देख कर सकते हैं या इन से बात करना हो तो फिर बात कर सकते हैं तो दोस्तों अभी हम अपने रूम में आचके हैं और यह जो हमारा रूम है वो काफी बढ़ी है आप देखोगे ना तो दिल खुश हो जाएगा यार तो ये देखो तो ये देखो ये हमारा रूम है इसी रूम में आज हम यहाँ पर स्टे करने वाले हैं और काफी बड़ा यहाँ पर हमारा रूम है ये देखो और इस तरह पर यहाँ पर टीवी लगा साथ में हमारा बातरूम है यह देख बातरूम में काफी बड़ा साइज और यह इधर देख सकती है इधर चारो तरब ग्लास लगा हुआ है तो आप यहां से एकंदम न है इधर जो तो मुझे यह रूम काफी बढ़िया लगा और अगर इस रूम की प्राइस की बात करें तो वह चार हजार रूपे यहां पर है तो हमने यह ऑल लाइन ही बुक किया था इनके साइट पे जाके और आपको भी दिखेगा कॉंटेक्ट नंबर तो आप भी वहां से बुक कर सकते ह या तो फिर इनके साइट पे जाके आप वहां पर बुक कर सकते हैं तो और भी यहां पर कुछ-कुछ रूम है जो कि एक तीन हजार के भी है कुछ कंक के भी रूम है तो वह भी आपको हम दिखाते हैं तो यह हमारा साफारी स्वीट रूम है तो काफी बढ़िया है तो यह भी ठीक है अगर आप लोग दो लोग आते हैं तो रह सकते है और इसका बात्रूम देखो यां बात्रूम जो है न काफी बड़ा है और काफी फ्रिस है तो यह रूम मुझे काफी बढ़ गया लगा तो अगर आपका बजट थोड़ा कम है तो आप इस रूम को 3,000 रुपया में आपे ले सकते हो 3,000 के साथ में आपको GST भी पे करना पड़ेगा तो हमें काफी जोरो की भूफ लगी है तो अब हम कुछ नास्ता वास्ता करते हैं और नास्ते में हम क्या-क्या ओडर करते हैं देखना तो दोस्तों अभी हम लोग रेस्टियंट के बैक साइड वाले एरिया में आ चुके हैं जलती रहती है, तो यह काफी बढ़िया है, और इधर आप देख सकते हो, एक छोटा सा प्यारा सा गार्डेन है यहाँ पर इनका, तो इधर भी आप बैठ सकते हो, जिन्हें यहाँ पर खाना खाना हो, वो यहाँ भी खाना खा सकते हैं, और अब हम थोड़ा सा अंदर चलेंग जल्दी से फिनिस करते हैं, उसके बाद हमने घूमने के लिए भी निकल ला है, जल्दी से फिनिस करते हैं, और फिर मिलते हैं अप से लिए आप से लिए, तो दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हो, वाच टावर और यहाँ से डेगा डेगी, चार किलोमेटर है, और यहाँ प तो इसी के बगल से आपको आना है और इस रोट से आप वाच टावर के उपर जा सकते हैं यह आप देख सकते हैं लैंड मार्क में इसको याद रखना यह देखो यह चापकल है तो चापकल के बगल वाले रास्ते से आपको यहां से चड़ना है दोस्तो यह है यहां का देख सकते हो वाच टावर और यहां से आपको मैकलुस्की गंस के देख सकते हो इधर गाउं बसे हैं तो यह आपको गाउं यहां पे दिख जाएगा साथ में इधर देख सकते हो पूरा जंगल वाला एरिया है तो आप यहां से पूरा जंगल नेचर का भी भी ले सकते हो आस पास के गाओं को भी देख सकते हो और इधर देख सके यह अपका जस्ट बगल में ही अष्य अधा tips हमारी घाड़ी वहां पर खड़ी है और उसी के बगल में वहां पर Main Road है तो वहां से आपको गाड़ी पार्क करके फिर आपको यहां पे ट्रैकिंग करते हुए पहाड में थोड़ा सा चढ़ना है उसके बाद फिर आप यहां पे इस टावर पे आके और यहां से पूरा भ्यू का मज़ा ले सकते हैं तो दोस्तों अभी मैकलुस्की गंज के वाच टावर पे आ चुके हैं और यहां से आपको मैकलुस्की गंज का पूरा नजारा दिखता है पूरा घ्रिनरी दिखता है त्यार जो भी नेचर लव है जन्गल जाड नेचर के बीच में घूमना खाना फिना पसंद हो वह इस जग कि गंज का नजारा लेना और आपको नजारा कैसा लगता अगर आप वीडियो को देखते हो तो कमेंट करके मुझे जरूर बताता है तो दोस्तों हम स्वीमिंग पूल के पास आ चुके हैं और अभी हम स्वीमिंग पूल में नहाने वाले हैं पानी काफी क्लीन है ताजी और फ्रेस है यह देखो भाई साब फूल देखो आप फूल इसी में आज हम नहाने वाले हैं तो चलिए फटा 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 स्वीमिंग पूल के अंदर चलते हैं और वहां पे मस्ती करते हैं आपको दिखाते हैं अच्छी तरह से काफी कलर चुछ दोस्तों यहां पे हमारा बिर्यानी आ चुका है और यहां पे देख सकते हो काफी अच्छी तरह से काफी कलर तरह से बढ़ सिर्फ़ दिख रहा है यहां फेश्ट परड़िय। दोस्तों में प्रक्षथ कर तेहों दीच करते हैं क्ए कि यहां पर देख सकते हैं यहां पर रहता दी आ गया है काफी गएड़ा है बहुत सारे अर्rone पर दावी पर जाते हैं, तो वहां पर बिलकुल पानी वाला राइता दिया जाए, यहां का राइता काफी देख सकते हैं, काफी गाणास है बहुत ही बड़ी है, काफी अच्छी तरह से इसमें मसाली डालके भूने गया है, बहुत सारे मसाली डालके और सब्जियां को डालके इसे बनाया गया है, काफी स्वादिस्थ है, तो अब हम चिकन को टेस्ट करते हैं, और यह आप देख सकते हो, यह हमारा फेबरेट चिकन का जिसे चिकन लेक पिस बोलते हैं, तो अब हम इसे खाते हैं, अब है, चिकन का टेस्ट को बहुत बड़ी है, तो जोस्तो यहाँ पे हमारा कडाही चिकन आ चुका है, और आप यह देख रहूं, चिकन का जो ग्रेवी है ना, काफी सान्दार है, और काफी लटक्शन देख सा एकपट वाला ग्रेवी है यह देखो भाई साथ काफी अच्छी तरह से इसे प्याज और सिम्ला मिल्स डाल के बनाया गया है यह देखो आप हमारा चिकन कडाही और चावल आ चुका है तो इसे हम पहले ग्रेवी के साथ में टेस्ट करते हैं अच्छी कडाही हो तो ऐसा मतलब खाने की मैं जितनी तारीफ करूं वह कम है काफी स्वादिश चिकन कडाही है और काफी गर्मा गरम है तो हम चिकन को ट्राइ करते हैं तो हमने चिकन बिल्यानी खाया बेवी कॉन चिल्ली खाया चिकन कडाही खाया तो सारे चीजों का स्वाद काफी बड़ी है तो अगर आप आते हो तो यहां पर चीजों को ट्राइ करना आपको टेस्ट कैसा लगता है मुझे कमेंट करके जरूर बताना काफी स्वादिस्ट है मैं फटा-फटी से फिनिस करता हूँ और फिमिलता हो तो दोस्तो अभी रात हो चुका है और अभी हम आपको स्विमिंग पूल का नाइट वी दिखाने वाले कि यह रात में कैसा दिखते हैं तो हमारे पीछे आप देख सकते यह कितना खुबसूरत स हो तो यहां पर देख सकते हूँ यह स्विमिंग पूल जो कि रात के समय का सीनытंग है और फूल कि इंदर देख सकते हूँ कितनी अच्छी तरह से लाइटिंग की गई है जिसे की फूल का जो पानी हे एकदम पूरा रंग बिरंगा हरा भरा दिख रहा है तो दोस्तों यहां पिरफायर डेख सकते। यहां पर जला दिया गया है और इसी के बगल में हमारा यहां पर चिकन टिका, और हमस्प", यहां से इसी में बगल हमें reflects ट सुधिकनम। तो अब हम इस सारे चीजों को टेस्ट करते हैं फिर आपको इसका टेस्ट बताते हैं कि अब अब टेस्ट काफी बढ़िया है और काफी अच्छी तरह से इसे रोस्ट किया गया है और हमें टेबल में काफी अच्छी तरह से सजा के इसे सर्फ कर दिया गया है और यह देखो यह कितना खूबसूरत सा दिख रहा है यहां देखो तो टेस्ट के साथ में यहां पर आपको सर्विस काफी बढ़िया दिया जाता है कि एक बार आप लोग यहां पे जरूर से जरूर विज़िट करना तार्टर कंप्लीट करना के बाद हमारा यहां प Im Kors आ जिसमेंचे मारा पे बटर नान नान शैलिट बटर पनीर मसाला और यह मिकस भेज है तो चलिए यह सारे चीजों करते हैं पिर आपको एस का टेष्ट बताते हैं तो दोस्तों यहां पर हमारा खाना मिलंचुका है और अब देख सकते हैं यहां पर हमने बटरण लिया पनीर बटर मसाला मिक्सवेज और यहां पर थोड़ी सी सलाथ है तो चलिए हम इसे टेष्ट करते हैं तो काफी लाजवाक सद दिख रहा है यह उपर से एक पनीर डाला तो दोस्तों यहां का खाना मुझे काफी स्वादिश लगा तो अगर आप भी मैकनुस्की गंज आते हो तो एक बार यहां पे जीरो माइन रिसोर्ट आना और यहां के फूट को टेस्ट करना और यहां के जो होटेल्स रूम है वह सब भी काफी बड़ी आए और साथ में यहां का सर्विस वह भी बहुत ही लाजवाव है तो प्रॉपर जो मैं खाना की बात करूँ लंच ब्रेफास्ट बीनर वह सारा इसे बनाए गया है मसालों को बैलेंस करके बनाए गया है तो मुझे यहां का खाना बहुत ही स्वादिश लगा तो अब मैं इन सभी खानों को फिनिस करता हूं और फिर मिलतों आप से निक्स वीडियो में तो जो भी चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करना प्रस्की गंच अपने जंगल के लिए काफी जादा फेमस है और हमारे रिजॉर्ट में भी अगर आप आएंगे तो आपको फुल ऑन ग्रीन टी मिलेगी जो आजकल शेहर में काफी जादा मिसिंग हो गया है लोगों को शेहर में ये चीज़े नहीं मिल पाती है और लोग ज सब मॉडन फैसिल्टी देने की कोशिश की है जो आज कल लोगों को चाहिए होता है एक बिक सीरीज की भी सुटिंग हुई है खाखी नेट्फिक्स की एक सीरीज है उसके सुटिंग हुई थी यहां पे लास्ट यर वो शुटिंग हुई थी और इस साल भी एक बेंगॉली तो यहां पेंगॉली मुवी नेट्विक्स की सीरीज की तीम हमारे हां इस्टे की हुई थी उसके पहले एक मुवी बनी है इस प्लेस पे ही बनी है दाट वस अदेथ इन गंज मुवी बाई दाट वस ओम पूरी थे उसमें और वहां कल की कोल्चलीन यह लोग भी थे तो वो पूरी मुवी मैकलस की गंज में ही शूट हुई है और बेंगॉली के लिए तो यह काफी ज़्यादा प्रेफर करते हैं कौलकता के इतने ज़्यादा तो टुरेस्ट आते हैं हमारे यहां आप जैसे भी चाहे आप यहां पर एडवांस बुकिंग लेकर आप इंजॉई करिया विंटर्स में यहां काफी जादा रश रहता है विंटर्स में इस प्लेस में आप देखोगो कि मैकलस की गंज जारन की प्रकिर्टी की गोद में बसा हुए है तो वही काफी सुंदर है और यह रिजॉट में आपको फूड भी जो है काफी स्वादिश दिया जाता है यहां का जो सर्विस है वही काफी अच्छा है आपको ज्यादा टाइम ने दिया जाता है वेट नी करना पड़ता है के लिए और यहां पे हमने स्वीमिंग फूल में इतनी सारी मस्ती की और यहां पे जो होटेल के कमरे हैं वो भी मुझे काफी बढ़िया लगा तो अगर आप भी वीकेंड के टाइम पे घुमना फिरना पसंद करते हो सहर की भाग दौर जिन्दगी से एदम तंग आ चुके ह आके और एक दूर दिन का यहां पर वीकेंड प्लान करके आओ और यहां पर अस्ते करो और मस्त एकदम सान्थ वाला वातावरन में यहां पर रहो घुमो और फिर इंज्वाई करो तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्स्राइब करना तो आज की वीडि झाल